नमस्कार मैं गौराव आप देख रहे हैं एंट्यूंटी सेवन न्यूज वक्त हो चला है दिन की पाँच बड़ी खबरे जानने का सीएम फ्लाइंग और ड्रग विभाग ने एक ऐसे घिरों का भांडा फोड किया है जो ग्रू ग्राम में कैंसर के मरीजों को नकली इंजेक्शन बेचकर लाखो रुपे का चूना लगा रहा था टीम ने एक आरोपी को गिरफतार कर लिया है उससे पूछता आज भी करी जा रही है बताए जा रहा है कि आरोपी अब तक मरीज को दस लाख रुपे के नकली इंजेक्शन बेख चुका था और उस पर से नकली इंजेक्शन बेचना यह अपने आप में ही बहुत शरम सार कर देने वाली बात है अब आये रुप करते हैं दूसरी बड़ी ख़बर का पंजाब पुलीस ने खालिस्तान समर्थक अमरितपाल सिंग को गिरफतार कर लिया है अमरितपाल को मोगा के रोड जी ने बताया कि उसे केंद्रे एजंसियों के साथ सयुक्त ऑपरेशन में गिरफतार किया गया है ना कि उसने सरेंडर किया है अब रुप करते हैं तीसरी बड़ी ख़बर का महरास्ट के पूरे में शनिवार और रविवार के दर्मियान रात एक बहुत बड़ा हास्सा हु इनी की बोरियां ला दे जा रहा एक ट्रक एक बस से टकरा गया इसमें चार लोगों की मौत हो गई वहीं 18 लोग आपको बता दे गंभीर रूप से घायल है हास्से की सूचना के बाद पुलीस टीम मौके पर पहुची और घायलों को अस्पताल पहुचाया गया प्रधानमं मौधी 24 और 25 अप्रेल को दो दिव से दोरे पर अलग-अलग राज्यों में जाएंगे वह उत्तर में दिल्ली से शुरू होकर सबसे पहले मध्य भारत यानि मध्य प्रदेश की यात्रा करेंगे उसके बाद वह दशिन में केरल जाएंगे और फिर पश्चिम में केंद्र श अफगानिस्तान में आतंकी हमलों का खत्रा जादा रहता है इसलिए यहां उनी जवानों को तैनात किया जाता है जिनके पास खास तरीके की कमांडो ट्रेनिंग होती है अब आपको बता दे कि इस पर ITBP की महिला कमांडो अफगानिस्तान के काबुल में भारते दूतावास की सुरक्षा की कमांड संभालेगी इन महिलाओं को खास तरीके का परिसिक्षन पंच कुला के भानु स्थित आई टीबी के परिसिक्षन केंदर में दिया गया है 19 महिला कमांडों को खास तरीके की ट्रेनिंग दी गई है छे सपता की ट्रेनिंग के बाद इन महिलाओं के प 23and 27news आप देख रहे हैं n27news पकड़ हर खाबर पर